तो अब जो फोर्थ मेन कंपैरिजन का पॉइंट है उसका नाम है human development indicators अब हम एक दूसरे से जब बाते करते हैं तो जैसे class में दो-तीन बच्चे जब आपस में कंपैरिजन करते हैं तो वो कहते हैं भई economic comparison तो बहुत हो गया करेंगे अब हम यह अब कैसा comparison करेंगे मतलब बच्चोवाली बहसते तुम बताओ तुमारे math में कित्ते marks आए अब ओघ्जी की दिए लिए अब हम अग्यां वाले पेरामीटर के नाके बडाबर ही बात करेंगे यहां पर हम comparison करेंगे human development indicator पर कि आपने आपके देश की जो जनता है जो लोग हैं उनका कितना आप भला कर रहे हो क्या development हो रहा है उस पर बात करेंगे तो इसके लिए हम लिख लेते हैं आपके लिए पहले नीचे आप लिख लो मतलब एक table बना लेते हैं तो table में basically चार column होंगे पहला column थोड़ा बड़ा होगा और अगले तीन column बहुत ही छोटे छोटे से ही होंगे तो यह table कोशिश करने हैं आपको घर से रट के जानी है और अगर रटा ना जाए तो इसका फर्रा लेके चले जाना चॉइस आपकी है तो human development indicators में पहले column का नाम तो है items इसमें हम कुछ बाते लिखेंगे और उसके बाद इंडिया चाइना और पाकिस्तान चलो तो item भी लिखते रहते हैं सब कुछ लिखते रहते हैं table complete कर लेते हैं फटा फट तो सबसे पहले item में number one human development value यह bracket में index 0.645 0.761 0.557 second hdi rank India की क्या है 130 China की क्या है 87 Pakistan की क्या है 154 चलो तो पहले मैं इन की बात कर लेता हूं तो बच्चो human development value यह human development index क्या है basically human development को नापने के बहुत सारे parameters होते हैं वो parameters तो हमको नहीं पढ़ने खेर उन parameters के आधार पे अलग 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 देशों को value दी जाती है कि भई इस parameter में आपकी क्या value और वो जो parameter होते हैं जो बिलकुल ही वहियात होगा उसकी value होगी 0 मतलब कि भई आपके यह human development की value क्या 0 है बिलकुल कुछ भी नहीं कोई development नहीं है और जो बिलकुल perfect होगा extreme उसकी value होती है 1 तो इसलिए human development की values आप देखोगे हर देश की 0 और 1 के बीच में लाई करेगी क्योंकि 1 तो बिलकुल होगया top class और 0 होगया बिलकुल बेकार तो अब देखो इंडिया की value है 0.625 चाइना की value है 0.761 तो दोनों में से कौन भेथर है चाइना और पाकिस्तान की value है 0.557 तो इसका मतलब यह तो इंडिया से भी बेकार है तो इसी के आधार पे देशों की rank तैओ होती है इस के आधार पे देशों की क्या तैह होती है तो अगर आप ध्यान से देखोगे रंग तीनों के अप्षैन में तो इसलिए चाइना िरंग सब से बढ़ी है उसकी rank 87 है इंडिया की रंग थोड़ी चाइना से बेकार है 130daughter और पाकिस्तान की रैंक सबसे बेकार है 154 है तो इसलिए इनी वेल्यूस के अधार पर देशों की रैंक बन जाती है तो पहले यह दोनों क्लियर हो गए उसके बाद एक लाइन छोड़ सकते हैं आप नंबर थ्री क्योंकि मतलब मेन जो थे वो पहले दो थे जो मेन ली याद रखने है बाकि उसके बाद नंबर थ्री तो है सिंपल लाइफ एक्सपेक्टेंसी तो कौन कितना जियेगा ब्रैकेट में इनियर्स तो भारत में लाइफ एक्सपेक्टेंसी है 69.7 चाइना में है 76.9 पाकिस्तान में है 67.3 उसके बाद नंबर फोर मीन इयर्स ओफ स्कूलिंग ब्रैकेट में एजिड फिफ्टीन और अबव इंडिया में है 6.5 चाइना में है 8.1 पाकिस्तान में है 5.2 अब मीन इयर्स ओफ स्कूलिंग क्या होता है वही मीन इयर्स ओफ स्कूलिंग मीन इयर्स ओफ स्कूलिंग का मतलब होता है लिख लेता हूँ छोटे बादल में average number of completed years of education average number of completed years of education कि भही मतलब किस देश में on an average 15 से ज्यादा की उमर का जो व्यक्ति है उसने कितने वर्ष अपनी education complete कर लिए मलग कितने वर्ष वाली education इसने complete कर रखिए average number of completed years of education ऐसा नहीं कि आपने 12th में admission लिया और बीच में छोड़ देए complete आपने कितने years की education ले रखिए तो भारत में साड़े 6 मतलब की साड़े 6 साल चाइना में 8.1 तो यानि कि वहाँ पर completed education लेने वाला जो लोग है उनकी average years जादा है तो इसका मलब वहाँ पर कोई बच्चा admission लेता है तो वो जादा लंबे समय तक अपनी education complete करते है भारत में खाली education में 5.2 इसके बाद फिर एक लाइन छोड़ सकते हैं आप नंबर पाँच GDP पर capita और ब्रैकेट में लिखा है PPP US dollar तो इसका मतलब शुरू में आपको एक बादल में लिखवाया था सितारे में PPP US dollar तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पर हम GDP पर capita जो लिखेंगे यानि कि देश का एक आदमी का GDP क्या है पर capita GDP तो वो किस terms में लिखेंगे dollar के term में है न क्योंकि सारे देशों की हमने बताया था purchasing power parity करनी पड़ती है same तो वो लिख लेते हैं तो इंडिया की है जी 6681 चाइना की बताओ 16,057 और पाकिस्तान की 5,005 तो यह dollar है बेसिकली उसके बाद नंबर च्छे पीपल बिलो पॉवर्टी लाइन पॉवर्टी लाइन से नीचे कितने प्रतीशत्त लोग है है न परसंटेज है यह तो भारत में 21.9 परसंट चाइना में 1.7 परसंट पाकिस्तान में 24.3 परसंट उसके बाद नंबर 7 infant mortality rate infant mortality rate infant mortality rate क्या होता है बच्चा एक साल से पहले अगर मर जाए तो तो यह हम कितनी lives पर निकालते हैं पर thousand lives तो अगर हजार बच्चे पैदा हुए तो भारत में कितने बच्चे मर जाते हैं 29.9 चाइना में 7.4 और पाकिस्तान में तो भाई साब 57.2 उसके बाद 8 maternal mortality rate maternal mortality rate क्या होता है कि बच्चे को जनम देने के दौरान कितनी महिलाओं की मृत्ति हो जाती है maternal mortality rate कि बच्चों को जनम देने के दौरान कितनी महिलाओं की मृत्ति हो जाती है तो यह कितने पर निकालते हैं पर तो अगर देश में माल लो महिलाओं ने एक लाख बच्चों को जनम दिया है तो उन में से जनम देते ही कितनी महिलाएं मर जाती हैं तो भारत में 133, चाइना में 29, मात्र और पाकिस्तान में 140 उसके बार नमबर 9 नमबर 10 और नमबर 11 यह सबसे बेकार हैं इन्हें आप एक बार को अगर बायचंस थोड़ा सा इग्नोर भी कर दोगे तो चल जाएगी बात लेकिन फिर भी रीड करके चले जाना नमबर 9 में है पॉपुलेशन यूजिंग इंप्रूवड सैनिटेशन वह कितने प्रतीशत जनता इंप्रूवड सैनिटेशन का उपियोग कर रही है तो भारत में सिर्फ 60 प्रतीशत जनता कर रही है चाइना में तो 75 प्रतीशत कर रही है और पाकिस्तान में भी 60 प्रतीशत ही कर रही है उसके बार number 10 पॉपुलेशन यूजिंग एट लीस्ट बेसिक ड्रिंकिंग वाटर सोर्स प्रतीशत कितने प्रतीशत जनता बेसिक ड्रिंकिंग वाटर फितने हो कर अफ ब्रिंकि जनता कर रही है तो भारत में नइनिटीट प्रतीशत चाइना में नैंटीच्षी प्रतीशत और पाकिस्ताइन में तो नॉये है और लास्ट पररसेंटेज ओफ का अन्डरृष्ट चिल्डरन अन्डर नरिष्ट का मतलब क्या होता है जिनने बताओ अंडर नरिष्ट का मतलब प्रॉपर डाइट नहीं मिलती यानि इन एडिक्वेट डाइट जिनने प्रॉपर डाइट नहीं मिलती तो भारत में 37.9 प्रतीशत चाइना में 8.1 प्रतीशत और पाकिस्तान में 37.6 प्रतीशत तो ये बेसिकली human development parameters के आधार पे comparison है अलग-अलग देशों का तो ये आप note कर लो तो इसमें कुछ अंग्रेजी नहीं लिखनी बच्चों क्योंकि अंग्रेजी कुछ है नहीं बस एक बार लेकिन देख लो तो आपके लिए इसमें सबसे ज़्यादा important कौन से है उपर के दो थोड़े से कम और medium important कौन से है तीन से लेके आठ तक ये medium medium है और जो बिल्कुल बेकार है मैं अलग जो आपको अगर बाद में लगे चलो छोड़ दो यह नहीं मैं पढ़के जाओंगा एक्जाम में तो लास्ट के तीन है अच्छा अब एक बार ये बता दो पीला और नीला हाइलाइट कर लेते हैं रैंक तो चलो values के हिसाब से ही हो गई तो पीला नीला तो होई गया life expectancy में सबसे बढ़िया कौन? चाइना सबसे बेकार कौन? पाकिस्तान mean schooling years कितने बच्चों ने अपनी education complete कर ली schooling की उसमें सबसे बढ़िया कौन? चाइना सबसे बेकार कौन? पाकिस्तान उसके बाद GDP per capita डॉलर की terms में कि एक आदमी के ओपर कितना GDP आ रहे है तो सबसे बढ़िया कौन? चाइना सबसे बेकार कौन? पाकिस्तान people below poverty line कितने प्रतीशत जनता poverty line के नीचे है सबसे बढ़िया कौन? चाइना क्योंकि भई poverty line से जतना कम होगा उतना अच्छा है ना और सबसे बेकार कौन? पाकिस्तान क्योंकि उनके 24.3% लोग गरीबीगी लेखा के नीचे है उसके बाद infant mortality rate बच्चे मर रहे हैं 1000 बच्चे मरे तो सबसे बढ़िया है और पाकिस्तान में 1000 बच्चे पैदा हुए तो 57.2 बच्चे मर गए उसके बाद maternal mortality rate एक लाख बच्चों को जनम देने के बाद चाइना में सिर्फ 29 महिलाएं मरी हैं जबकि पाकिस्तान में 140 महिलाएं मर गई हैं तो सबसे बेकार कौन? पाकिस्त तो उसमें भी आप देखोगे तो चाइना तीनों में सबसे बढ़िया है तो मलब पूरी टेबल में चाइना को पीला ही कर देते हैं और पाकिस्तान को नीला कर देते हैं तो हमारा easy हो जाएगा comparison तो हम चाइना से कम अच्छे हैं human development indicator में और पाकिस्तान से थोड़ा सा बहतर है तो clear हो गए human development indicator तो हो गए यह तो कितने हो गए आपके चार हो गए ना comparison में ठीक है तो अब इसके नीचे एक सितारा है अलग कहानी वाला इसका नाम है liberty इंडिकेटर तो यह कोई में टॉपिक नहीं लेकिन एक छुटकू सा स्टार पॉइंट है तो इसलिए लग से लिख रहे हैं तो पहले लिखते हैं फिर समझाता हूं liberty indicators तो इसमें लिखने है लिबर्टी इंडिकेटर अच्छा सॉरी heading change मैं गलत बूल गया मैं लग गलत लिग गया तो spelling से ही कर दे न liberty indicators में liberty indicator may be defined as the measure of extent of demographic participation demographic participation in social इसमें तो keyword है social इसको बादल बना लो and political दूसरा keyword है political इसको बादल बना लो social and political decision making social and political decision making full stop examples dash dal ke a measures of the extent of the constitutional constitutional protection protection rights given to citizens or b extent of the constitutional protection of independence of the judiciary and rule of law तो सर ये कौन सा civics का lecture शुरू हो गया बीच में हमारा liberty indicator ये क्या छुटकू से अब है तो लिबर्टी इंडिकेटर का मतलब ये है कि कहरे लिबर्टी इंडिकेटर में भी डिफाइंड एज मेजर ऑफ extent of demographic participation in social and political decision making liberty word का मतलब क्या होता है लिबर्टी का वैसे मतलब होता है छूट आजादी तो यहां पर दो keyword है वो यह है कि भई जो लोग है हमारे जिनसे हमारी demographic बनती है उनको कितनी आजादी है सामाजिक तौर पर और राजनितिक तौर पर है ना decision making में बहें मालो यहां पर तो चलो आजादी है आप वोट दे सकते हो राजनितिक आजादी है आप वोट देकर जिसको चाहें नेता बना सकते हो मालो यह सब आपके rights खतम कर दिए जाएं आपके citizenship rights खतम कर देगी आप वोट नहीं दे सकते अब तो हम decide कर लेंगे कौन नेता के लिए अब इसका example में क्या दे रहे है जैसे example में दे रहे measures of the extent of constitutional protection rights given to the citizens अब देखो भाई citizen को हम कुछ constitutional rights provide करते हैं न कुछ आप कहते हैं कि यह तो यह हमारा अधिकार है यह संविधान में लिख है आप कहते हैं इस तरह की बाते तो इसका मतलब जिस देश में citizens को जितने जादा अगर constitutional protection rights मिल रहे हैं तो इसका मलब वहां के लिबर्टी है लोगों के पास तो यह एक example हो गया कि भाई लोग जो हैं उनके पास constitutional संविधानिक rights हैं तो जिस देश में जादा है तो इसका मलब जादा liberty indicator बढ़िया है अब जैसे अफगानिस्तान का example ले लो तो वहां पे नहीं है यह कम है दूसरा extent of the constitutional protection of independence of the judiciary इसका मतलब होते है हिंदी में कि भई न्याय पाली का स्वतंत्र है न्याय पाली का मतलब एक तरह से हो गया देश का जुडिशरी सिस्टम अलब कोर्ट सिंपल देशी भाशा में वह क्या है स्वतंत्र है स्वतंत्र का मतलब हो गया कि इसको फांसी दे दो और इसको जेल दाल दो इसको यह छोड़ दो ऐसे पищering कोड़ जो है कानुब जो जो है जुडिशरी जो एक है इंडिपेंडेंट फें तो जिस देश में जतनी जुडिशरी को इतनुडिपेंडेंदेंस के आजाधी की आजाद होगी इसका मतलब वहाँ पर उतने भढ़िया लिबर्टी इंडिकेटर्स हैं तो यह पाकिस्तान पाकिस्तान में शायद इतनी लिबर्टी ना हो वहाँ पे मिलिटरी का जोर जाधा रहता है तो ऐसा हम कह सकते हैं तो यह भी कुछ पूरिषएंडीकेटर्ट थोते हैं अपार्ट फॉमिज्ज को एगडिपीन इंडिकेटर्ओं च्ला है तो बेसिकर्फ के का चार इंडीकेटर्डर्स खतम हो 선acular है चार इंडीकेटर्स पर हम लडाइः करते हैं तीनों देशो की कि तीन को एकनामिक होते हैं और एक था human development तो बस अब जो last हमारा topic होता है main topic उसका fresh page पर ही लिख सकते हो वो होता है कि अब हम finally conclude करेंगे तो basically chapter भी conclude होगा और पूरा Indian economy भी conclude हो जाता है कि बही क्या है appraisal तीनों की अपनी अपनी कहानियों का तो इंडिया का तो खेर appraisal हम पूरी पढ़ते ही हैं शुरू से लेकर अन तक तो main China और पाकिस्तान के बारे में हम कुछ लिखेंगे तो हमारी heading बन गई appraisal of development strategies तो बस हमें चाइना और पाकिस्तान के बारे में दो-चार-दो-चार बाते लिखनी है mainly तो कि इनकी जो भी strategy रही चाइना की या पाकिस्तान की उसको हम appraisal कर रहे हैं उसको हम मतलब evaluate कर रहे हैं कि कैसा रहा तो आप इसमें ऐसा लिख लो सबसे पहले main center of the page चाइना तो पहले हम चाइना के बारे में बाते लिख लेते हैं तो first error दाल के China did not have any compulsion to introduce reforms like India or Pakistan second error but some adverse situations but some adverse situations of the economy prior to 1978 comma forced China to go to reforms forced China to go to reforms third error pre-reform period इसको आप highlight कर ले ना चाइना के लिए pre-reform period इसमें पहली बिंदी दालके there had been massive extension of basic health services in rural areas दूसरी बिंदी through commune system through commune system there was more equitable there was more equitable there was more equitable distribution of food grains दूसरी बिंदी दूसरी GLF and other initiatives दूसरी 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 in mid 1950s और इसके बाद चौथी और आखरी बिंदी in 1978 the government of China the government of China was not satisfied the government of China was not satisfied with slow pace of economy with slow pace of economy with slow pace of economy comma they felt that Mayoist vision had failed full stop as a result reforms were introduced in 1978 चलो तो पहले एक बार इतना discuss करते लेता हूं मैं आपके साथ फिर क्योंकि आगे इसी का continuation होगा न तो देखो शुरुवात अभी हम चाइना के अंदर ही थे तो हमने शुरुवात तो ऐसे गरी कि भई चाइना के उपर न कोई सूखा आ गया तो वो खतम हो गया फिर माओ कल्चरल रिवॉल्यूशन लेकर आया 1968 के आसपास बड़ वो 1976 में जब माओ की मृत्य हुई तो वो भी खतम हो गया तो देश के हालात जब इतने बिगड़ गए तो 1978 में फिर चाइना ने सोचा कि अब तो हमें रिफॉर्म लाने प में उनको काफी भड़ चड़कर बढ़ाया गया उनको काफी एक्स्टेंड करा गया दूसरा आपने पढ़ाई था शायद अगर आपको याद हो कॉम्यून सिस्टम्स की वजह से जो फूड ग्रेंस था उसका डिस्रिबूशन काफी इक्वीटेबल रहता था इक्वीटेब तो चाइना का जो पर कैपिटा आउटपुट था 1978 में वो वो ही था सेम जो उनका मिड फिफ्टीज में था यानि की कोई 20 सालों में कोई भड़ोतरी नहीं हुई और इसी लिए देखो चाइना की सरकार को क्या लगा कि भई हमारी एकनॉमी तो क्या है बहुती स्लो पेस पे काम कर रही है और उन्हें लगा कि जो मायोिस्ट विजन है मतलब कि जो माव ने अपनी बाते करी थी वो सब बेकार है तो इसी लिए सरकार ने क्या इंट्रोड्य कर दिये रिफॉर्म्स तो चाइना के अंदर 1978 में रिफॉर्म्स आ गए तो कितने एरो हो गए चाइना के एक दो तीन एक दो तीन अब जो चौथा एरो है वो है पोस्ट रिफॉर्म पीरिएट काले रंग से पोस्ट रिफॉर्म पीरिड तो अब रिफॉर्म आ गए तो मतलब ऐसा समझ लो बॉलिवुड मूवी में अभी तक हीरो की एंट्री नहीं हुई थी तो उससे पहले की कहानी चल रही थी स्टोरी चल रही थी अब 1978 में हीरो आ गया तो अब हो गए पोस्ट रिफॉर्म हैं कि बात क्या हुआ तो पहली बिंदी पहली बिंदी में लिखते हैं दा वेरियस रिफॉर्म्स दा वेरियस रिफॉर्म्स लेड टू रैपिड ग्रोथ इन चाइना तो रैपिड ग्रोथ को आप पहले तो बादल बना लो कीवर्ड हो गया तो रिफॉर्म्स के आते ही ग्रोथ रैपिड मतलब बहुत तेजी से होने लगी दूसरी बिंदी इच रिफॉर्म मेजर इच रिफॉर्म मेजर वाज फर्स्ट इंप्लिमेंटेड आट अस्मॉलर लेवल वस फर्स्ट इंप्लिमेंटेड आट अस्मॉलर लेवल एंड देन एक्स्टेंडड ओन मैसिव स्केल तो यही तो समझदारी होती है कि पहले किसी भी मेजर को छोटे स्तर पर लागू कर दो और फिर उसको एक्स्टेंड कर दो मैसिव स्केल पर तो देन एक्स्टेंडड को आप बादल बना लो मतलब इससे आपको याद आ जाएगा कि चाइना के रिफॉर्म्स पहले छोटे स्केल पर और फिर उसके बाद मैसिव स्केल पर एपलाई करे गए उसके बाद number three और क्या हुआ reforms के बाद development of infrastructural facilities development of infrastructural facilities in the areas of education and health helped positively in improving social and income indicators इसमें आप infrastructural facilities को बादल बना लो कि बही चाइना ने reform आने के बाद अपने infrastructural facilities पर भी खूब development करा उसमें education और health को highlight कर लेना तो education और health को बहुत उन्होंने develop करा तो इससे कितना फायदा हुआ उन्हें चाथी बिन्दी agricultural reforms brought prosperity इसमें आप अग्री कल्चरल रिफॉर्म्स को बादल कर लेना और प्रोस्पारिटी वर्ड को हाइलाइट कर लेना तो मतलब ये बेसिकली पूरा चाइना का लेखा जोखा फिनिश तो अब देखो चाइना की पूरी स्टोरी अगर समप करूं लिख लिए चारो पॉइंट तो देखो चाइना पे पूरा एक कुशन पांच नंबर का पूछ लेता है तो आपको अच्छे से कहानी में आंसर बना की लिखना पड़ेगा देखो बहुत ही सिंपल स्टोरी है इसको स्टोरी की तरह लेना तो चाइना की ही डवलोप्मेंट स्ट्रेजी को एप्रेज करने को काफी बार कुशन पूछता है तो आप ये कहोगे कि पहली बात तो चाइना के ऊपर कोई कंपल्शन नहीं था रिफ अच्छा पॉइंट है इसके अलावा कॉम्यून सिस्टम की वजह से लोगों को बराबर फूड ग्रेन का डिस्ट्रिब्यूशन होता था ये अच्छा पॉइंट है परंतु बुरे पॉइंटों की हम बात करें तो जो पर कैपिटा आउटपुट था देश का वो वही था ज जाएंगे रिफॉर्म्स लेकर आ जाएंगे तो 1978 में जब रिफॉर्म्स आये तो उससे देखो क्या-क्या फायदे हुए तो ये सारे ही पॉइंट अच्छे अच्छे हैं चाइना की रैपड ग्रोथ हो गई हर रिफॉर्म मेजर को पहले छोटे स्तर पर और फिर बड़े स् उसके बाद चाइना ने अपनी infrastructural facilities को भी बहुत अच्छा डवलप करा education और health को लेकर जिससे काफी उनके indicators इंडिकेटर्स इंप्रूव हुए और साथी साथ agricultural reforms भी जो आये उससे गरीब लोगों को भी काफी prosperity मिली तो सही है simple 5 नंबर में हम पूरी बात लिख लेंगे तो चाइना की कहानी तो finish हो गई और दूसरे कौन से country की appraise करनी है हमें पाकिस्तान की बस क्योंकि दोई neighbors हैं हमारे course के अंदर तो second हम लिख लेते हैं पाकिस्तान तो इसमें जादा नहीं होती appraisal की बाते तो जो भी हैं वो लिख लेते हैं इसमें तब first arrow दाल के लिखना in pakistan comma the reform process led to worsening w-o-r-s-e n-i-n-g worsening of all the economic indicators all the economic indicators full stop as compared to 1980 comma the growth rate of GDP and its sectoral contribution decreased in 1990s तो पहली बात तो इसी में highlight कर लेते हैं worsening of all economic indicators तो पाकिस्तान की मतलब reforms के बारे में शुरवात ही इतनी बेकार बात से होती है कि इनके हाँ जब reforms आये 1990s में तो उल्टा इनके सारे economic हालात खराब हो गए इनके 90s में की इनका जो GDP का contribution जीडीपी का growth rate था वह नइटी नइटी में ज्याधा ता, पहले reform आने से पहले यह अच्छे थे और रिफॉर्म आने के सारे बाद इनका growth rate slow हो गया की, 90s में interpret임 GDP का rate कम हो गया या growth rate कम हो गया जबकि 80s में इनका growth rate अच्छा था second point second arrow में लिखना है the proportion the proportion of poor in 1960s was more than 40% comma which declined to 25% in 1980s फिर दूसरे कलर के पैंसे लिखना and started rising again in 1990s तो देखो दूसरा point भी यही कह रहा है कि मतलब 1960s में इनकी poverty थी 40% जो कम होकर 25% हो गई 1980s में ठीक है तो 1980s में इनकी poverty कम हो गई लेकिन फिर कह रहा है and started rising again in 1990s तो इनके साथ आप देखो तो reform आने के बाद क्या हुआ बेकार हुआ तो पहले point में भी उल्टा और दूसरे point में भी उल्टा कि reform आए 1990s में तो इनकी poverty भी भनने शुरू हो गई और इनके economic indicators या इनका GDP का growth rate भी कम होना शुरू हो गया तो भाई अब आपके मन में प्रशन आएगा सर ऐसा क्यों हो रहा है हम सबका तो अच्छा होए इनका बुरा क्यों हो रहा है तो उसके लिए हम लिखेंगे तीसरे arrow में इसी बात के कारण की भाई क्यों हो रहा है सर reasons for slowdown of growth and re-emergence of poverty की भाई ऐसा क्यों हो रहा है सर की गरीबी वापस से भढ़ रही है इनका growth भी दुबारा slow हो रहा है तो ऐसा क्यों हो रहा है सर बड़ा जानने में दिल्चस्प भी लग रही है मुझे तो क्योंकि आम तोर पे तो reforms आने के बाद अच्छा होना चीए तो आप बताओ थोड़ा सा कुछ बता सकते हो आपने पढ़ा होगा school में कि इनके साथ ऐसा उल्टा अखिर क्यों हो रहा है कि reforms आ रहे हैं और GDP भी कम हो रहा है poverty भी दुबारा बढ़ रही है कि वार कि मिलिटरी इंवल्मेंट ज्यादा है और पता नहीं चेलो तो लिख लेते हैं लिख के हमें समझ आ जाएगा तो पहला लिखते हैं पहला पॉइंट है एग्री कल्चरल ग्रोथ and food supply situation was based on good harvest based on good harvest को आप highlight कर लेना based on good harvest and not on institutionalized not on institutionalized process of technical change of technical change उसके बाद दूसरी बिंदी इन पाकिस्तान most of the foreign exchange most of the foreign exchange earnings come from remittance from workers in middle east and exports are highly volatile and exports are highly volatile तो इसमें आपको लिखने है highlight करने है remittance from workers को और एक्सपोर्ट सार हाईली बोलाटाईल को और तीसरी बिंदी there was growing dependence there was growing dependence on foreign loans on one hand and increasing difficulty and increasing difficulty in paying back the loans on the other तो इसमें आपको highlight करना है growing dependence on foreign loans चलो तो अब देखो reason क्या है है ना तो पाकिस्तान की अगर हमें reforms का appraisal करना हो तो उसमें हम शुरुबात क्या करेंगे दो point से कि reform आने के बाद इनके economic indicator बेकार हो गए GDP growth rate कम हो गया poverty वापस से बढ़ गई तो फिर मुद्दा यह आते क्यों ऐसा हुआ अब reasons देखना ध्यान से तीनी reason है कोशिश करना तीनों याद रहे बहुत ही भड़ी हा reason है पहली बाद तो यह कि भाई यह जो लोग थे पाकिस्तान में agricultural जो growth थी या food supply जो भी होता था देश के अंदर वो based होता था on good harvest good harvest का मतलब है कि अगर फसल अच्छी हो गई तो फिर सब कुछ अच्छा हो गया नहीं हुई बारिश जादा हो गई सूखा पढ़ गया तो फिर सब बेकार हो गया तो इसका मतलब कहीं ना कहीं indirectly है कहना चारें कि यह काफी जादा dependent होते थे rainfall पे कि भई मतलब बारिश मोटा मोटा अच्छी हो गई सब कुछ अच्छा हो गया good harvest हो गया तो ठीक है लेकिन इनका सपोर्ट जो था वो पढ़ो आगे लिखा है not on institutionalized process of technical change मतलब इनका agriculture जो है अच्छी technology पर based नहीं था या इनकी agricultural growth किसी अच्छे institutionalized process पर based नहीं थी बस भगवान भरो से थी कि अगर अच्छी harvest हो गई good harvest हो गई तो ठीक नहीं तो बेकार दूसरा point अब किसी भी country के अंदर foreign exchange जो होता है वो कहां से कमाया जाता है उसका major source क्या होता है किसी भी country के अंदर आपने macro में balance of payment पढ़ रखा है ना export से होते है न तो किसी भी देश का dollar कमाने का major source होता है exports का कि आप goods बना बना के विदेशों में बेचो तो आपको dollar मिल जाएंगे foreign exchange कमा सकते हो अब Pakistan के साथ देखो उल्टा हुआ उनके products कोई ऐसे तो थे नहीं जो वो export कर सके तो इसलिए उनके exports तो बहुत volatile थे volatile का मतलब होता है कि बहुत उतार चड़ाव भरे कभी हो कभी नहीं होए क्योंकि agriculture खुद उतार चड़ाव भरी थी तो इनके exports जो थे वो बहुत volatile थे और दूसरा इनका जो भी foreign exchange की earning होती थी वो सिर्फ कौनसी वाली होती थी mainly जो इनके मजदूर Middle East में मतलब Saudi Arabia यहाँ वहाँ काम कर रहे हैं वो जो remittance भेशते थे तो इसी लिए पाकिस्तान की जो foreign exchange earnings थी वो एक तरह से बहुत कम थी और जो थी भी वो भहुती बेकार source से थी यह भी clear होगे point और तीसरा जब किसी की earning कम होती है तो वो बेचारा क्या लेता है loan लेता है तो पाकिस्तान के साथ भी यह हुआ कि उस पर loan का burden इतना हो गया loan का burden इतना हो गया कि वो भड़ता रहा भड़ता रहा growing dependence on foreign loans और फिर वो क्या पैसे वापस कर पाया नहीं कर पाया तो उनको एक तरफ तो ये दिक्कत कि हमें foreign loans लेने पड़ रहे और दूसरी तरफ ये दिक्कत कि वो उसको वापस भी नहीं कर पा रहे थे तो ये वो कारण थे जिसकी वज़ेसे reforms आने के बावजूद भी गरीबी भी भड़ी उनकी और उनकी economic GDP growth rate क्या हुई कम हुई तो clear होगे बस फिर इसकी ending हम एक सितारे के साथ कर देते हैं तो फिर पाकिस्तान का भी answer समापत हो जाता है तो सितारे में ये लिखना है बस हमको however during the last few years पिछले कुछ वर्षों में comma Pakistan has recovered its economic growth and has been sustaining and has been sustaining तो इसका मतलब ये कि बीते कुछ वर्षों में पाकिस्तान ने recover तो करा है तो उसकी अब economic growth भी ठीक हो गई है और वो sustain भी कर रही है तो ये हो गया बच्चो appraisal appraisal शमाप्त और appraisal समाप्त का मतलब basically आपका chapter भी समाप्त अजया है